कि पुराना दर्द हर समय सालता रहता है पुरानी जख्मों को भुलाना काफी कठिन होता है और ऐसा ही दर्द जेला था जैपुर के वाशिंदों ने आज से ठीक साथ साल पहें शेहर के परकोटे में सीरियल बंब ब्लाश जैपुर के लोगों के लिए अचानक हुआ वो हमला था जिसके बारे में उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था लेकिन नापाक मन्सुबों को लेकर जैपुर में दाखिल हुए आतंकियों ने जैपुर वाशियों को ये दड़ दिया और फिर फरात हो गया करूँ थे आतंकियों ना जैपुर के बारे में परैंगे वाशियों से थे इंकिन है जया आज जोनाजता नाजीता तकॉर नियुक्तिन को सब्सक्राब है पहले आज बुद्धवार है लेकिन उस दिन था मंगलवार 13 माई 2008 का दिन गुलाबी शहर के वाशिंदे अपने कामकाज में व्यस्थ थे छोटी काशी कही जाने वाले की शहर में जहां लोग सुबै भगवान की आराधना में व्यस्थ थे वहीं दोपेहर में शहर अपनी रफ्तार पकड़ चुका था शान्त और सुकून भरा माहोर फिर होती शाम जैपुर के बाजारों में होती है भीडभार और मंदिरों में शंकनाद होने लोगाई लगता है अपनी रोजमर्रा की जिंदगी जी रहे होता है लेकिन आचानक उनकी जिंदगी में आ जाता है एक भूचार राजधानी का परकोटा इलागा और इस्थान बड़ी जोपड़ अचानक यहां होता है एक धमाका ऐसा धमाका जो जैपुर की लोगों ने कभी नहीं सुना जि लेकिन यह जो धमाका था उसने इलाके की लोगों को दहला दिया किसी ने सोचा था कि कोई सलंडर ब्लास्ट हो गया तो किसी ने सोचा कि कहीं तोपों की सलामी दी गई हो लेकिन ऐसा नहीं था बड़ी चोपड़ पर मानत चोग पुलिस थाने के बाहर बम ब्लास्ट हुआ था चारों तरफ लोगों की चीक पुकार लोगों में भगदड़ और दहशत का माहुल कायम हो चुका था सुरक्षा कर्मी भी नहीं समझ पाए कि आखिर अचानक ये क्या हुआ लेकिन दीरे-दीरे सब को समझ आ गया ये धमाका था बंबलाश्ट का गुलाबी शहर में अंधिरा चा गया दहशत का इलाका बड़ी चोपड का लोग कुछ समझ पाते इसी बीच फिर कुछ पलों बाद ही दहल उठा ये इलाका फिर एक बाद बड़ी चोपड के खंदे में हुए दूसरी धमाके ने फिर लोगों को हिला दिया और अब लोग सब कुछ समझ चुके थे जैपुर में एक के बाद एक बम धमाके बड़ी चोपड पर शुरू हुए इस खुनी खेल के बाद लोग अपनी जान बचाने के लिए सांगनेरी गेट और चान पोल की तरफ दोडने लगे उन्हें फिक्र थी तो अपनी जान की अपनों की जान की लेकिन जिस तरफ भी उन्होंने दोड लगाई उसी तरफ शुरू हो गया दमाकों का दोड दो दमाकों के बाद लोगों में दहशत फैल गई मंदिर में सांज की आरती की जा रही थी शंखनाद हो रहा था और ऐसा ही मंजर था सांगनेरी गेट हनुमान मंदिर में लोग बड़ी चोपड से सांगनेरी गेट की तरफ भागे तो जोहरी बाजार में इस्थित नेशनल हैंड़ों के नीचे फिर हो गया तीसरा धमाका धमाकों का दूर जारी रहा इस बार सांगनेरी गेट हनुमान मंदिर के बाहर हो गया चोथा भम धमाका गुलाबी शहर के लोग पूरा मंजर समझ चुके थे जैपुर में पहली बार इस तरह का खोनी खेल खेला गया था लेकिन शहर के वाशिंदों को इसका कोई अनुभव नहीं था अब तो कहानी हर कोई समझ चुका था छोटी काशी में धमाकों की फैरिष्ट शुरू हो चुकी थी लोग लहु लुहान हो चुके थे पूरे शहर में हाहाकार मजना शुरू हो गया जिसको भी खवर मिली बस वह अपनों को उस भीड में खोजने में चोट गया लेकिन इंसानी जिंदकी से खिलवाड करने वाले अपनी कर्तूत को अंजाम दे कर गायब हो चुके थे एक तरफ बड़ी चोपड पर हाहकार मचा था तो दूसरी ओर सांगनेरी गेट और जोहरी बजार में लोग लहु लुहान हो चुके थे अचानक फिर आवाज आती है एक और धमाके की इस बार ये धमाका हुआ कोतवाली के बाहर हर तरफ चीख पुकार लेकिन खील जारी रहा कोतवाली के पास फूल वाले खंदे में फिर तूटा सटे धमाके का कहर खोफनाक मंजर की दास्ता लिखी जा रही थी यहाँ क्योंकि त्रिपोलिय बाजार में सरगासुली के सामने फिर हुए एक धमाके ने लोगों को सांसत में डाल दिया लेकिन छोटी काशी के लोगों ने अपना सैयम नहीं खोया चानपुल हनुमान मंदिर में लोग अपनी पूजा में मश्कूल थे लेकिन आतंकियों ने यहाँ भी लोगों को निशाना बनाया चानपुल हनुमान मंदिर का इलाका दो धमाकों की गुण से दहल उठा बस इन धमाकों के बाद लोग पूरी कहानी चान चुके थे जैपुर में सीरियल बम ब्लाष्ट की इस दास्ता के बाद अब चुनोती थी लोगों को उस भीड में अपनों को खोजने की जैपुर का ये वो मंजर था जिसे यहां के लोगों ने पहले कभी नहीं देखा लेकिन इस बार का मंजर उनकी जिंदकी की शाम को काली कर गया फरस्ट इंडिया के लिए क्राइम डैस्क ब्यूर रिपॉर्ट